अब हम विद्युत आवेशों के बारे में जान गए हैं। चलिए इन आवेशों के बारे में अधिक अच्छी तरीके से जानने के लिए हम कुछ प्रयोग करते हैं। हम ये पीवीसी पाइप लेंगे और ऊनी कपड़े के साथ उसका घर्षण करेंगे। जब हम ये पाइप कागज़ के टुकड़ों के नज़दीक लेकर जाएँगे, क्या बता सकते हैं कि इससे क्या होगा? कागज़ के टुकड़े पाइप की ओर आकर्षित होंगे। जब हम ये पीवीसी पाइप किसी रेशम के कपड़े पर घिसेंगे, तब क्या यही परिणाम होगा? चलिए कोशिश करके देखते हैं। जी हाँ, पाइप को रेशम के कपड़े के साथ घिसने पर भी वह कागज़ के टुकड़ों को आकर्षित कर रहा है। और कौन सी वस्तुएँ हैं जिन्हें पीवीसी पाइप आकर्षित करता है या फिर विकर्षित करता है? पानी की धारा के साथ ये प्रयोग करके देखें। प्लास्टिक के स्ट्रॉ, कोल्ड ड्रिंक के डिब्बे और सूखी पत्तियों के साथ भी ये कृति करके देखें। ये कृति आप पीवीसी पाइप के स्थान पर अन्य पदार्थों के साथ भी करके देख सकते हैं। क्या हम धातुओं में स्थिर आवेश निर्माण कर सकते हैं? पाइप का कागज़ के टुकड़ों को इस प्रकार से आकर्षित करना हमें पीवीसी पाइप के आवेशों के कुल गुणों के बारे में कुछ नहीं बताता। हम ये नहीं जानते कि पीवीसी पाइप में जो आवेश हैं वे धनात्मक हैं या फिर ऋणात्मक हैं। हम इसे किस प्रकार तय करेंगे? विद्युत दर्शक। कोई वस्तु आवेशित है या नहीं, इसे हम किस प्रकार से जान सकते हैं? हम एक आसान सा उपकरण विद्युत दर्शक बना सकते हैं। हम एल्यूमिनियम की इस पन्नी को पतले स्ट्रिप्स अर्थात टुकड़ों में काटेंगे और उनमें छोटा छेद बनाएँगे। हम बोतल के ढक्कन पर भी छोटा छेद बनाएँगे और उसमें साइकिल का स्पोक डालेंगे। अब हम इस साइकिल के स्पोक पर एल्यूमिनियम की ये दो स्ट्रिप्स रखेंगे। हम कांच की बोतल का ढक्कन बंद कर देंगे। हम जानते हैं कि धातु इलेक्ट्रॉन्स का सुचालक होता है। जब हम उनके पास कोई आवेशित वस्तु लेकर जाते हैं, तब समान आवेश विद्युत दर्शक के दूसरे छोर की ओर प्रतिकर्षित किए जाते हैं। ये एक प्रकार के आवेश होते हैं। ये आवेश एल्यूमिनियम की पतले स्ट्रिप्स पर भी मौजूद होते हैं। एल्यूमिनियम की पन्नियों का इस्तेमाल हम खाद्यान्न को रखने के लिए भी करते हैं। चूँकि समान आवेशों में प्रतिकर्षण होता है, इस कारण से हम कह सकते हैं कि वह वस्तु जिसे हम विद्युत दर्शक के नज़दीक लेकर गए थे, वह वस्तु आवेशित है। अनावेशित वस्तुओं के कारण पतले स्ट्रिप में किसी भी प्रकार की हलचल नहीं होती है।
क्या होगा जब हम अधिक समय तक घर्षण करते रहेंगे? क्या इससे प्रतिकर्षण बढ़ता रहेगा? हम जितना अधिक घर्षण करेंगे, उतना अधिक आवेश पीवीसी पाइप में निर्माण होता रहेगा और दो एल्यूमिनियम की पट्टियों के बीच जो दूरी है, वह उसे बढ़ाता ही रहेगा। जैसे कि हम विद्युत दर्शक को छुएँ, तुरंत एल्यूमिनियम के स्ट्रिप्स नीचे गिर जाएँगी, क्योंकि हमारे शरीर द्वारा विद्युत दर्शक के आवेश को ज़मीन में पहुँचाया गया। अब स्ट्रिप्स में किसी भी प्रकार का आवेश नहीं है। प्रयोगशाला में निर्मित विद्युत दर्शक अधिक कारगर उपकरण होता है। वह बड़े से कांच के बर्तनों में बनाए जाते हैं और उनमें एल्यूमिनियम के स्ट्रिप के स्थान पर सोने की चकती या फिर स्ट्रिप लगी होती है। बिजली। सारी वस्तुएँ आवेशित होती हैं। यदि धनात्मक आवेश अधिक होता है तब हम कहते हैं कि वस्तु धनात्मक रूप से आवेशित है। जब ऋणात्मक आवेश अधिक होता है तो हम कहते हैं कि वस्तु ऋणात्मक रूप से आवेशित है। जब दोनों आवेश समान होते हैं तब हम कहते हैं कि वस्तु आवेश रहित या उदासीन है। इसमें कोई विशिष्ट आवेश नहीं है। बिजली तब निर्माण होती है जब बादलों में आवेश निर्माण होता है। हम आने वाले पाठों में एनिमेशन के माध्यम से इस बात को अधिक अच्छी तरह से समझ पाएँगे। बिजली का कड़कना सबसे अद्भुत प्राकृतिक घटना है। सारा आकाश बादलों से ढका होता है। ये बादल बस हवा में तैरते रहते हैं। वास्तव में इन बादलों में क्या होता है? इन बादलों में बाष्प और हिम के छोटे-छोटे कण होते हैं और बादलों में ये कण निरंतर रूप से हिलते रहते हैं। तूफान की परिस्थितियों में इन कणों की गति बढ़ जाती है, जिसके कारण बादलों के अंदर भी छोटा सा तूफान आता है। कणों का आपस में घर्षण होता है। कुछ हिमकण हल्के होते हैं और कुछ हिमकण भारी होते हैं। हल्के कण ऊपर की ओर जाते हैं और भारी कण नीचे की ओर जाते हैं। इस प्रक्रिया के दौरान उनका एक दूसरे के साथ घर्षण होता है, जिसके फलस्वरूप हल्के कण धनात्मक रूप से आवेशित होते हैं और भारी कण ऋणात्मक रूप से आवेशित हो जाते हैं। जब ये कण पूर्ण रूप से आवेशित हो जाते हैं तब एक चिंगारी सी निर्माण होती है और इस प्रकार हम आकाश में बिजली को कड़कते हुए देख सकते हैं। बादल में बिजली का कड़कना पहले प्रकार की बिजली है। इसमें गड़गड़ाहट नहीं होती। अधिकांश बिजलियाँ इसी प्रकार की होती हैं। जब दो आवेशित बादल एक दूसरे के सामने आते हैं और आपस में टकराते हैं, तब उन दो बादलों में बिजली निर्माण होती है। तब हम बड़े जोरों की आवाज़ या गड़गड़ाहट सुन सकते हैं। इसे दूसरे प्रकार की बिजली कहेंगे। तीसरा प्रकार वह होता है जिसमें बिजली बादलों और ज़मीन के बीच में होती है।
पृथ्वी और पृथ्वी पर जो वस्तुएँ होती हैं, उनमें आमतौर से तटस्थ या फिर उदासीन आवेश पाया जाता है। ये धनात्मक या ऋणात्मक रूप से आवेशित नहीं होती हैं। कभी-कभी बादल बड़े पैमाने में आवेशित हो जाता है, इतना आवेशित होता है कि वह ज़मीन पर ऋणात्मक आवेशों को प्रतिकर्षित करता है। ज़मीन पर अन्य वस्तुएँ जैसे इमारत, मंदिर और पेड़, ये सारे धनात्मक रूप से आवेशित होते हैं। बादलों में अधिक मात्रा में जो ऋणात्मक आवेश होता है, वह ज़मीन के धनात्मक आवेश की ओर आकर्षित हो जाता है। लेकिन यह आवेश किस प्रकार बहेगा? हवा विद्युत प्रवाह की कुचालक होती है, परंतु यदि भारी आवेशों को धारण करती है तब वह सुचालक बन जाती है और आवेशों को बहने देती है, जिसके परिणाम स्वरूप बिजली निर्माण होती है। इस निर्माण के दौरान भारी मात्रा में ऊर्जा भी तैयार होती है। ये बहुत कम समय के लिए होता है। गर्म हवा बहुत तेज़ी से फैल जाती है और ज़्यादा गति से वह ठंडी हवा को धकेलती है। इसी के कारण बड़ी ज़ोरों की आवाज़ भी आती है, जिसे हम गड़गड़ाहट के रूप में सुनते हैं। आपने अवश्य सुना होगा कि बिजली के कारण इमारत, पेड़ों का काफ़ी नुकसान हुआ है। अधिकांश समय पेड़ या इमारतों में आग लग जाती है। इसका संबंध उस ऊर्जा से है जो बिजली के कड़कने के समय निर्माण होती है। इसे बचने के लिए हमें बिजली को ज़मीन तक जाने के लिए एक सुरक्षित पथ देना ज़रूरी होता है। बिजली के गिरने से इमारतों की रक्षा तड़ित रक्षक की छड़ के द्वारा की जाती है। इसका निर्माण सुचालक द्वारा होता है। अधिकतर ये तांबा होता है या फिर कोई मिश्र धातु होता है। यह छड़ ज़मीन से जुड़ी होती है और किसी भी इमारत के सबसे ऊँची मंजिल पर इसे लगाया जाता है। यह छड़ किसी अच्छे धातु के सुचालक के ज़रिए ज़मीन तक जुड़ी होती है। जब बिजली गिरती है तब ऋणात्मक आवेश इस छड़ के ज़रिए ज़मीन में पहुँच जाता है, जिसके कारण इमारत को किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होता। ये न सिर्फ इमारत की रक्षा करती है, अपितु वह आसपास के परिवेश की भी रक्षा करती है। हम ऐसा कह सकते हैं कि पृथ्वी एक बहुत बड़ा परनाला अर्थात सिंक है। जिस प्रकार समुद्र के पानी में कुछ बूंद पानी डालने से समुद्र के स्तर में किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं आता, ठीक उसी प्रकार से पृथ्वी के तटस्थ प्रकृति में किसी अन्य आवेश को मिलाने से किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं आता। आपने ये लोकोक्ति अवश्य सुनी होगी कि बिजली कड़के तब भीतर चले। तूफान के दौरान हमें किस प्रकार की सावधानियाँ बरतनी चाहिए? सबसे अच्छी जगह है घर के भीतर ही रहें। अगर आपके आसपास कोई घर जैसी जगह न हो तो जितना हो सके ज़मीन से सट कर रहें।
बिजली और तूफान के समय आप खड़े न हो, आपस की चीज़ों से कम ऊंचाई में बने रहे। पेड़ के नीचे रुकने का खतरा हरगिज न उठाएं। सारांश। हमने रोज़मर्रा के वस्तुओं के उपयोग द्वारा कुछ प्रयोग किए जिनके कारण हम आवेशों के बारे में अधिक अच्छे प्रकार से जान पाए। हमने विद्युत दर्शक बनाना भी सीखा। एनिमेशन के माध्यम से हमने जाना कि बिजली क्यों कड़कती है। आप भी इंटरनेट के माध्यम से स्थिर विद्युत के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।